डियर स्टूडेंट, आज की वीडियो में जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है power of accommodation. Power of accommodation तो ये भी इम्पोर्टेंट है और ये एग्ज़ाम में आता है आपका, ठीक है, कि पावर ऑफ accommodation क्या होता है। तो डियर स्टूडेंट, कल की वीडियो में जो हमने किया था वो हमने आई के डिफरेंट पार्ट्स हमने किए थे कि जो हमारी आई है उसके डिफरेंट पार्ट्स कैसे होते हैं। तो कल की वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि ये जो होती है हमारा, ठीक है, ये Human eye के बारे में हमने पढ़ा था कि ये जो आपका ट्रांसपेरेंट थिन ट्रांसपेरेंट होती है, थिन ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। ये क्या होती है आपकी थिन ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन, ये आपका कॉर्निया होता है जहाँ से कि आपकी लाइट रे आँख में एंटर करती है। तो ये जो आपका ट्रांसपेरेंट मेम्ब्रेन होता है, ठीक है, और ये आपका कॉर्निया होता है जहाँ से लाइट आपकी आँख में एंटर करती है। इसके बाद फिर हमने देखा था कि ये जो होता है ये हमारा लेंस होता है जिसको हम आई लेंस भी कहते हैं, ठीक है। और ये क्या है आपका, ये आपका लेंस है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि ये आपका लेंस है जिसको हम क्रिस्टलाइन लेंस भी कहते हैं और इसको हम आई लेंस भी कहते हैं, ठीक है। तो ये जो था ये आपका ट्रांसपेरेंट कॉर्निया है जहाँ से लाइट आपकी आंख में एंटर करती है, ठीक है। तो कॉर्निया से जो है लाइट आपकी आइज़ में आइज़ में एंटर करती है, ठीक है। फिर ये जो लेंस है इसको हम क्रिस्टलाइन लेंस भी कहते हैं। और फिर हमने देखा था कि यहाँ पे प्यूपिल होती है आपकी, ठीक है। और यहाँ पे जो बीच में आपकी ये खाली जगह होती है, इस खाली जगह को हम प्यूपिल कहते हैं, ठीक है। ये जो खाली जगह होती है आपकी लेंस के सामने, इसको प्यूपिल कहते हैं। और इस प्यूपिल के साथ में आपकी दो आइरिस होती हैं, इस प्यूपिल के साथ में आपकी दो आइरिस होती हैं, ठीक है। और वो आइरिस क्या करती हैं, प्यूपिल के साइज़ को कंट्रोल करने का काम करती हैं, ठीक है, ठीक है। इसके बाद फिर हम देखेंगे यहाँ पे कि ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं कि ये जो हमारी होती है ये हमारी आई होती है, ठीक है। और इसके आगे ये जो आपका ट्रांसपेरेंट होता है, ये ट्रांसपेरेंट उभार जिसको हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट बल्ज, ये हमारा कॉर्निया होता है, ठीक है। तो ये जो हमारा है ये कॉर्निया है और ये जो लाइट है ये आपकी कॉर्निया से ही एंटर करती है, ठीक है। इसके बाद फिर हमने ये हमारा आई का जो लेंस बनाया था, ये हमारा आई का लेंस होता है, इसको हम क्रिस्टलाइन लेंस भी कहते हैं, ठीक है। फिर ये जो हमने आई का लेंस बनाया है इसके साथ में आपकी मसल्स होती हैं, इसके साथ में ये जो आपका आई लेंस है इसके साथ में आपकी मसल्स होती हैं यहाँ पे, और इसके साथ में यहाँ पे भी आपकी मसल्स होती हैं, उन मसल्स को हम क्या कहते हैं, ये जो मसल्स हैं, यानी कि ये लेंस के ऊपर वाली मसल, ये लेंस के ऊपर वाली मसल और ये और ये भी ये जो है, ये आपकी क्या होती है, इनको हम कहते हैं सिलियरी मसल्स, ठीक है। ये आपकी कौन सी मसल्स होती हैं, सिलियरी मसल्स होती हैं ये, ठीक है। तो ये कॉर्निया हो गया जहाँ से लाइट आपकी आईज में एंटर कर रही है, ये आपकी आँख का लेंस हो गया और इस लेंस के साथ में ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी, यानी कि ये भी आपका सिलियरी मसल हो गया और ये भी आपका सिलियरी मसल हो गया, यानी कि लेंस के ऊपर और नीचे जो मसल्स होती हैं जो लेंस को पकड़े रखती हैं, ऐसी मसल्स जो हमारी आँख के लेंस को पकड़े रखती हैं उनको हम क्या कहते हैं, सिलियरी मसल्स कहते हैं, ठीक है। और फिर हमने कहा था कि यहाँ पे आपकी, यहाँ पे आपकी आइरिस होती है, ठीक है। तो ये आपकी आइरिस है और ये भी आपकी आइरिस है, ठीक है। तो ये आपकी आइरिस होगी और ये जो बीच में खाली जगह है आपकी आइरिस और के बीच में, दोनों आइरिस के बीच में ये जो खाली जगह है, फिर आप इसको क्या कहोगे, ये आपकी प्यूपिल होगी, यानी कि ये आपकी पुतली होगी। और ये जो है ये आपका स्क्रीन होगी, ये आपका रेटिना होगा। तो इसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि ये आपका रेटिना है। तो, तो ये हमने किया था आपका आइज़ का जो डायग्राम था, ठीक है। तो आ, सबसे बाहर वाला जो ट्रांसपेरेंट पार्ट है वो आपका कॉर्निया होता है, जहाँ से लाइट आपकी उसमें एंटर करती है उसको हम कॉर्निया कहते हैं। ट्रांसपेरेंट बल्ज जहाँ से लाइट आपकी एंटर करती है, हमारी आँख का जो गेट होता है। उसके बाद में हमारे आँख का जो लेंस होता है वो जिन मसल्स के से बंधा होता है, हमारी आँखों का जो लेंस होता है क्रिस्टलाइन लेंस, उस लेंस को जो मसल्स आपकी बांधे रखती हैं उनको हम क्या कहते हैं, सिलियरी मसल्स, यानी कि वो मसल्स जो हमारे लेंस को बांध के रखती हैं उनको हम सिलियरी मसल्स कहते हैं। तो लेंस के ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ आपकी सिलियरी मसल्स आएंगी, ठीक है। और फिर यहाँ पे लेंस के आगे जो आपका खाली पार्ट है, ये लेंस के आगे ये जो आपका खाली पार्ट है ये आपका प्यूपिल होगा। और प्यूपिल को कौन कंट्रोल करता है, उसको आइरिस कंट्रोल करता है। तो प्यूपिल के नीचे और प्यूपिल के ऊपर आप क्या बनाओगे, आइरिस बनाओगे, ठीक है। तो ये डायग्राम आपको ध्यान में रखना है। तो ये हमने कल वाले वीडियो में किया था। तो आज के वीडियो में जो हम करेंगे वो है आपका पावर ऑफ accommodation, ठीक है। तो ये हम इसमें करेंगे, what is the power of accommodation. Power of accommodation ये इंपॉर्टेंट है, तो ये भी हम इसमें बताएंगे। पावर ऑफ accommodation को हम क्या कहते हैं, इसको हम समंजन क्षमता भी कहते हैं। पावर ऑफ accommodation का मतलब होता है कि हमारी आँख का जो लेंस है उसके एडजस्ट करने की कितनी पावर होती है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे कि जो हमारी आँख का जो लेंस होता है, हमारी आई का जो लेंस है, उसकी जो फोकल लेंथ है, ठीक है, उसकी फोकल लेंथ क्या हो सकती है, एडजस्ट हो सकती है। तो पावर ऑफ accommodation में हम क्या पढ़ेंगे कि हमारी आँख का जो लेंस होता है, हमारा जो आई लेंस होता है, उसकी फोकल लेंथ जो है वो कम या ज़्यादा हो सकती है, उसकी फोकल लेंथ जो है वो एडजस्ट हो सकती है। ठीक है, तो let us start. The eye lens is composed of a fibrous jelly like material, its curvature can be modified. ठीक है, तो the eye lens is composed of a fibrous, कि जो हमारा आई लेंस होता है वो कैसा होता है, फाइब्रस फाइबर की तरह का होता है, जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है। हमारी आँख का जो लेंस होता है, ठीक है, वो कैसे मटेरियल का बना होता है, वो एक जेली लाइक मटेरियल का बना होता है। जैसे आपकी जेली जो होती है सेमी लिक्विड होती है, ठीक है, तो ऐसे ही हमारी आँख जो होती है वो फाइब्रस यानी कि जेली जैसे एक मटेरियल की होती है। Its curvature, its curvature can be modified to some extent by the ciliary muscles. ठीक है, कि जो हमारी आँख का जो लेंस है उसके फोकल लेंथ के यानी कि उसके कर्वेचर को हम सिलियरी मसल्स की वजह से, सिलियरी मसल्स के द्वारा क्या कर सकते हैं, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। ठीक है, हमारी आँख के जो सिलियरी मसल्स हैं, सिलियरी मसल्स की हेल्प से हम अपने आँख का जो लेंस है उसके कर्वेचर को कंट्रोल कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं। The change in the curvature of the eye lens can thus change in the focal length. तो अगर हम अपने आँख के, आँख, आई का जो लेंस है, अगर हम उसकी कर्वेचर को चेंज करते हैं तो कर्वेचर को चेंज करने से उसकी फोकल लेंथ भी चेंज हो जा, चेंज हो जाती है। तो अब इसमें हम देखेंगे कि कैसे जो है कर्वेचर चेंज करने से हमारे लेंस की फोकल लेंथ जो है वो चेंज हो जाती है। When the muscles are relaxed, when the muscles are relaxed, तो जैसे ही मसल्स आपके रिलैक्स्ड होते हैं लेंस बिकम्स थिन, लेंस जो है वो आपका थिन हो जाता है and its focal length increases, और इसका जो फोकल लेंथ है वो आपका इंक्रीज हो जाता है। This enables us to see the distinct object clearly, इससे आप क्या कर सकते हो, दूर के ऑब्जेक्ट को क्लियर देख सकते हो। तो इसमें क्या बताया है कि अगर आपके सिलियरी मसल्स जो हैं, सिलियरी मसल्स अगर आपके रिलैक्स हैं तो लेंस जो है वो थिन हो जाता है और उसकी फोकल लेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाती है। तो मैं बताती हूँ इसमें आपको कैसे। ठीक है, तो जैसे ही आपकी ये मान लो हमारी आँख का लेंस है, ये पहले जो हमारा लेंस था ये हमारा ऐसे था, मान लो पहले जो लेंस था ये आपका ऐसे था। ठीक है, अब क्या हो गया है कि सिलियरी मसल जो है वो हमारी एक्सपेंड हो गई है। रिलैक्स का मतलब क्या है, एक्सपेंड हो गई है, तो यानी कि वो एक्सपेंड हो गई है आपकी। तो जब आपकी सिलियरी मसल एक्सपेंड हो जाएगी तो आपका जो लेंस है वो इस तरीके का बन जाएगा। ठीक है, तो जैसे कि मान लो पहले हमारा लेंस था वो ऐसे था, ठीक है? अब हमारी आँख का जो लेंस है, जब आपकी सिलियरी मसल्स जो हैं वो आपकी एक्सपेंड हो जाती हैं तो हमारा ऑब्वियस है कि हमारा जो लेंस है वो कैसा हो जाएगा? वो इस तरीके का हो जाएगा, एक्सपेंड हो जाएगा। ठीक है? तो पहले जो लेंस था, मान लो वो कंपैरिजन करने के लिए अगर हम इसको थोड़ा सा ऐसे दिखाएँ तो पहले जो हमारा लेंस था वो ऐसा था, यानी कि इसका कर्वेचर कौन सा होता है? ये इसका कर्वेचर होता है। इसका रेडियस जो है, इसके रेडियस को ही हम इसका कर्वेचर बोलते हैं। तो जैसी सिलियरी मसल आपकी एक्सपेंड होती है तो सिलियरी मसल के एक्सपेंड होने से जो हमारा लेंस है वो थिन हो जाता है, यानी कि वो पतला हो जाता है। वो थिन हो जाता है, वो हमारा पतला हो जाता है, यानी कि इसका जो रेडियस है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यानी कि इस वाले लेंस का तो रेडियस ज़्यादा है और इस वाले लेंस का रेडियस जो है वो कम है। तो अगर हमारे आँख का जो लेंस है उसका रेडियस अगर कम हो जाता है, रेडियस कम होने का मतलब क्या है कि उसका कर्वेचर कम हो जाता है, ठीक है। तो उस केस में हमें ये रिलेशन आप सभी को ध्यान में रखना है कि जो फोकल लेंथ होती है वो किसके बराबर होती है, F is equal to one upon R. आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है आपको कि जो आपकी फोकल लेंथ होती है, ठीक है, कि जो आपकी फोकल लेंथ होती है, यानी कि फोकल लेंथ को हम किससे लिखते हैं, एफ से लिखते हैं, और ये किसके बराबर होती है, वन अपॉन आर के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर आपका बढ़ता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर आपका बढ़ता है तो फोकल लेंथ आपकी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। और अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर आपका कम होता है तो फोकल लेंथ आपकी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये आप चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जो फोकल लेंथ और कर्वेचर में आपका इन्वर्स रिलेशन होता है कि अगर कर्वेचर आपका बढ़ता है तो फोकल लेंथ कम हो जाती है और कर्वेचर आपका कम होता है तो फोकल लेंथ आपकी बढ़ जाती है, दोनों में इन्वर्स रिलेशन है। यानी कि एफ जो है आपका, एफ किसके बराबर होगा, F is equal to one upon R के बराबर होगा, ठीक है। तो इसने क्या कहा है कि जब हमारी सिलियरी मसल्स जो हैं वो एक्सपेंड होती हैं, तो इसमें क्या बताया गया है कि जब हमारी सिलियरी मसल एक्सपेंड होती हैं, रिलैक्स का मतलब एक्सपेंड होती हैं, तो जो हमारा लेंस है वो बहुत ही ज़्यादा थिन हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा थिन हो जाता है। और थिन का मतलब क्या है कि उसका जो रेडियस है वो कम हो जाता है, यानी कि आर की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अगर हमारी सिलियरी मसल्स एक्सपेंड होती हैं तो लेंस हमारा थिन हो जाता है और थिन हो जाने की वजह से उसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो कम हो जाता है। तो इसका मतलब इसकी जो फोकल लेंथ है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि दोनों में इन्वर्स रिलेशन है। तो अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर आपका डिक्रीज हो रहा है तो फोकल लेंथ आपकी इंक्रीज हो जाती है। और अगर फोकल लेंथ आपकी इंक्रीज हो जाती है, इसका मतलब आप अपनी आँख के लेंस से दूर की चीज़ों को देख सकते हो। अगर आपके फोकल लेंथ अगर आपकी इंक्रीज हो रही है तो फोकल लेंथ इंक्रीज होने से तो ऐसा लेंस जिसकी फोकल लेंथ ज़्यादा है तो उससे आप ज़्यादा दूर की चीज़ें देख पाते हो।
ठीक है, उससे आप ज़्यादा दूर की चीज़ें देख पाते हो। ठीक है, तो इसमें यही बताया गया है कि जैसे ही हमारा सिलियरी मसल्स रिलैक्स होती हैं, सिलियरी मसल्स किसके साथ जुड़ी हुई है? सिलियरी मसल्स जो है, अभी मैंने बताया कि ये जो हमारी आँख का जो लेंस होता है इसके साथ में आपकी सिलियरी मसल्स जुड़ी होती हैं, ऐसे ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी ये आपकी सिलियरी मसल्स जो हैं ये आपकी जुड़ी होती हैं। ये आपकी सिलियरी मसल्स हैं, ठीक है, ये आपकी सिलियरी मसल्स हैं और ये भी आपकी सिलियरी मसल्स हैं। तो ये मसल्स जो है ये हमारी आँख का जो लेंस है, तो ये सिलियरी मसल्स जो हैं हमारी आँख के लेंस के साथ में जुड़ी होती हैं। तो जैसे ही ये सिलियरी मसल एक्सपेंड होती हैं या सिकुड़ती हैं तो हमारी आँख का जो लेंस है कई बार वो मोटा हो जाता है, कई बार वो थिन हो जाता है और इस वजह से उसकी फोकल लेंथ जो है वो चेंज हो जाती है, ठीक है। और अगर आपकी जो फोकल लेंथ है, ठीक है, अगर आपकी जो फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ अगर हमारे आँख की जो है इंक्रीज़ हो जाती है, इसका मतलब क्या है कि हमारी आँख जो है, हमारी आई जो है वो दूर की चीज़ों को बहुत आसानी से देख सकती है। तो अगर फोकल लेंथ बढ़ जाती है इसका मतलब हम दूर की चीज़ों को आसानी से देख सकते हैं। तो दूर की चीज़ों को हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? डिस्टेंट ऑब्जेक्ट। दूर की चीज़ों को हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? डिस्टेंट ऑब्जेक्ट यहाँ पे हम लिखेंगे कि जो दूर की चीज़ें होती हैं उनको हम क्लियर देख पाते हैं अगर आपकी आँख का फोकल लेंथ जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। सिमिलरली फिर इसमें नेक्स्ट पॉइंट क्या बताया गया है, तो इसमें ये, इसमें यही आपका बताया गया है कि जब आपकी सिलियरी मसल जो है वो रिलैक्स होती हैं तो लेंस आपका थिन हो जाता है और उसकी जो फोकल लेंथ है वो इंक्रीज़ हो जाती है और इससे जो हम दूर की चीज़ों को आसानी से देख सकते हैं। Distant see distant object clearly का मतलब दूर की चीज़ों को, तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है कि जो आपकी दूर की चीज़ें हैं उसको आप आसानी से क्लियरली देख पाते हो, ठीक है। फिर उसने कहा है कि नेक्स्ट इसमें बताया गया है कि when you are, when you are looking at the object closer to the eye, ciliary muscles contract. This increases the curvature of the eye lens. The eye lens becomes thicker. Consequently, the focal length of the eye lens decreases and this enables us to see the nearby object clearly. ठीक है, तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि जैसे ही आप कोई पास वाली चीज़ को देखते हो, जैसे ही आप कोई नज़दीक वाली चीज़ को देख रहे हो, तो जो आपकी सिलियरी मसल्स हैं वो आपके लेंस को थिक बना देती हैं। सिलियरी मसल जो है वो सिकुड़ जाती हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं। तो जैसे ही अगर आप किसी नज़दीक वाली चीज़ को देख रहे हो, जैसे ही आप किसी नज़दीक वाली चीज़ को देख रहे हो, एक ऐसे ऑब्जेक्ट को देख रहे हो जो कि आपकी आँख के नज़दीक है, नज़दीक वाली चीज़ को देखते हो, तो उस टाइम पे जो सिलियरी मसल है वो आपकी सिकुड़ जाती है और जैसे ही वो सिकुड़ जाती है तो लेंस आपका मोटा हो जाता है, लेंस आपका थिक हो जाता है।
ठीक है, तो यानी कि पहले जो लेंस था वो आपका ऐसे था। ठीक है, तो अब आपकी हमें पता है कि लेंस के साथ में आपकी कौन सी मसल्स होती हैं, लेंस के साथ में आपकी ये सिलियरी मसल्स होती हैं। तो ये सिलियरी मसल्स क्या करती हैं, फिर सिकुड़ जाती हैं और सिकुड़ जाने से जो आपका लेंस है वो लेंस आपका मोटा हो जाता है। इस तरीके से लेंस आपका मोटा हो जाता है और इसका जो रेडियस है, रेडियस जो है इसका बढ़ जाता है, यानी कि इसमें लेंस जो है वो आपका मोटा यानी कि थिक हो जाता है। और इसमें फिर हम देखेंगे कि इसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो इसमें बढ़ जाता है, थिक लेंस का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और इसकी हमें पता है जो फोकल लेंथ है वो इसमें डिक्रीज़ हो जाती है, वो फोकल लेंथ इसमें डिक्रीज़ हो जाती है। इसका मतलब अगर फोकल लेंथ डिक्रीज़ हो गई है तो हमारे आँख की अब फोकल लेंथ, लेंस की फोकल लेंथ डिक्रीज़ हो गई है, तो इसका मतलब अब हम क्या कर सकते हैं, कम फोकल लेंथ से हम हमारी आँख के पास जो चीज़ें रखी हैं उसको हम क्लियर देख पाएँगे, यानी कि नियर बाय। अब जो आपकी नियर बाय ऑब्जेक्ट है, नियर बाय ऑब्जेक्ट है, उनको अब आप क्या देख पाओगे, क्लियर देख पाओगे कि जो आपकी आँखों के जो नियर बाय ऑब्जेक्ट है उनको आप क्लियर देख पाओगे। ठीक है, तो ये क्या होती है, इसको हम कहते हैं कि हमारी आँख में एबिलिटी होती है कि उसकी फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की। तो जैसे हम किसी दूर की चीज़ को देखते हैं तो दूर की चीज़ को देखते हैं तो सिलियरी मसल्स जो है हमारी वो एक्सपेंड हो जाती है, जिससे लेंस हमारा थिन हो जाता है और उससे हमारा रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है। ठीक है, और इस तरीके से जो है हम जो है फोकल लेंथ को चेंज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हमारी आँख जो अगर बहुत दूर की चीज़ है उसको भी आसानी से देख सकती है और जो नज़दीक की चीज़ है उसको भी बहुत आसानी से देख सकती है। और अगर दूर की चीज़ को देखने के लिए फोकल लेंथ ज़्यादा होनी चाहिए और नज़दीक की चीज़ को देखने के लिए फोकल लेंथ जो है वो कम होनी चाहिए। तो हमारी आँख में ऐसा क्या सिस्टम है कि उसकी फोकल लेंथ अपने आप ही कम ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, क्योंकि हम अपनी आँख से अगर कोई दूर की चीज़ है यानी कि आसमान में कोई एरोप्लेन उड़ रहा है तो उसको भी हम आसानी से देख सकते हैं, और अगर हमारे घर में कोई हमारे आसपास की जो चीज़ें हैं वो भी हम क्लियर देख पाते हैं। ठीक है, तो हमारी आई से जो बहुत दूर की चीज़ें होती हैं, बहुत दूर की जो चीज़ें होती हैं उसको हम कहते हैं डिस्टेंट, यानी कि जो बहुत दूर की चीज़ें होती हैं उसको हम कहते हैं बहुत ही डिस्टेंट, आपकी बहुत ही दूर वाली चीज़ें हैं उसको भी हमारी आँख जो है वो क्लियर देख पाती है। और अगर हम अपने घर में बहुत ही नज़दीक चीज़ें देख रहे हैं यानी कि नियर वाली चीज़ों को भी हम क्लियर देख पाते हैं। तो हमारी आँख जो है आसमान में अगर एरोप्लेन उड़ रहा है उसको भी बहुत क्लियर देख पाती है, और अगर हमारे घर के आसपास जो पेड़ वगैरह लगे हैं या घर में जो भी चीज़ें मौजूद हैं उसको भी हम क्लियर देख पाते हैं। तो दूर की चीज़ों को क्लियर देखने के लिए हमारे आँख के लेंस की फोकस दूरी ज़्यादा होनी चाहिए, और घर में रखी हुई चीज़ों को क्लियर देखने के लिए या पास की चीज़ों को क्लियर देखने के लिए फोकस दूरी क्या होनी चाहिए? कम होनी चाहिए, ठीक है। तो दूर की चीज़ों को क्लियर देखने के लिए फोकस दूरी जो है ज़्यादा होनी चाहिए हमारे आँख के लेंस की, और नज़दीक चीज़ों को क्लियर देखने के लिए हमारे आँख के लेंस की फोकस दूरी क्या होनी चाहिए? कम होनी चाहिए। तो यानी कि हमारे आँख, हमें दूर की चीज़ भी क्लियर दिखाई दे रही है, नज़दीक की चीज़ें भी क्लियर दिखाई दे रही हैं। इसका मतलब हमारी आँख का जो लेंस है, हमारा आँख का जो क्रिस्टलाइन लेंस है, जो आई लेंस है, उसकी फोकल दूरी बढ़ भी रही है और उसकी फोकस दूरी कम भी हो रही है। तो इसका मतलब फोकस दूरी एडजस्ट हो जाती है, ठीक है। किसी भी चीज़ को क्लियर देखने के लिए हमारी आँख में ये पावर होती है, हमारी आँख में अपने लेंस की फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की पावर होती है, और इसी को ही हम क्या कहते हैं? पावर ऑफ accommodation, ठीक है। तो इसमें ये मेन पॉइंट है कि the ability of eye lens to adjust its focal length is called power of accommodation. तो accommodation का मतलब क्या है? पावर ऑफ accommodation का मतलब क्या है कि हमारे आँख का जो लेंस है, हमारी आँख में जो आई लेंस है, उसमें ये एबिलिटी होती है, उसमें ये कैपेबिलिटी होती है कि वो किसी भी चीज़ को देखने के लिए अपनी फोकल लेंथ को क्या कर सकती है, एडजस्ट कर सकती है। और हमारे आँख की लेंस की इसी पावर को हम क्या कहते हैं, इसी पावर को हम पावर ऑफ accommodation कहते हैं। accommodation का मतलब होता है समंजन क्षमता, यानी कि accommodation का मतलब होता है एडजस्ट करने की क्षमता, ठीक है। तो इसको हम कर सकते हैं कि जो आपकी accommodation होती है उसका मतलब क्या होता है, एडजस्ट करने की क्षमता। किस चीज़ को एडजस्ट करना है यहाँ पे, यहाँ पे हमें हमारी जो फोकल लेंथ है उसको एडजस्ट करना है। अगर हमें दूर की चीज़ें देखनी है तो फोकल लेंथ को बढ़ाना है, और नज़दीकी चीज़ें देखनी है तो फोकल लेंथ को कम करना है। तो हमारी आँख में ये पावर होती है, लेंस में ये पावर होती है कि वो अपनी फोकल लेंथ को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकता है, अपनी फोकल लेंथ को एडजस्ट कर सकता है। और इसी कैपेबिलिटी को, इसी एबिलिटी को हम क्या कहते हैं, हमारी आँख की इसी एबिलिटी को कि फोकल लेंथ की एडजस्ट करने की जो ताकत होती है उसको हम क्या कहते हैं, accommodation कहते हैं, ठीक है। तो हमने कैसे accommodation की, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ आपका कि अगर हमें दूर की चीज़ देखनी है, फार की चीज़ देखनी है और ये नियर की चीज़ देखनी है। नियर की मतलब अगर हमें नज़दीक की देखनी है और फार की मतलब अगर हमें दूर की देखनी है। तो जैसे हमें नज़दीक की देखनी है तो जो हमारा लेंस है वो हमारा कैसा हो जाता है, वो हमारा थिक हो जाता है। जैसे मैंने बताया था कि लेंस जो है वो आपका थिक हो जाता है, यानी कि उसका जो रेडियस ऑफ कर्वेचर तो है वो इंक्रीज़ हो जाता है और जो इसमें फोकल लेंथ है वो आपकी डिक्रीज़ हो जाती है। लेकिन अगर हमें बहुत दूर की चीज़ें देखनी है तो जो हमारा लेंस है वो कैसा हो जाता है, वो आपका थिन हो जाता है, वो लेंस आपका पतला हो जाता है, थिन हो जाता है और इसका जो आर है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है, वो डिक्रीज हो जाता है और फोकल लेंथ जो है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। और जब हमें फार पॉइंट देखना था तो इसमें जो सिलियरी मसल्स थी, यानी कि इसमें हमने फर्स्ट पॉइंट में देखा कि यहाँ पे तो लेंस हमारा दूर की चीज़ों को देखने के लिए लेंस हमारा थिन हो गया और पास की चीज़ों को देखने के लिए लेंस हमारा थिक हो गया। तो ये लेंस को मोटा और पतला कौन कर रहा है, लेंस को थिन और थिक कौन कर रहा है, इसको कौन कर रहा है, सिलियरी मसल्स कर रही हैं, ठीक है। ये काम कौन कर रहा है, ये आपकी सिलियरी मसल्स कर रही हैं, सिलियरी मसल्स कर रही हैं क्योंकि सिलियरी मसल्स जो होती हैं वो आपकी लेंस के साथ में अटैच होती हैं, ठीक है। तो जैसे ही सिलियरी मसल्स आपकी एक्सपेंड करती है या रिलैक्स करती है, एक्सपेंड करती है या रिलैक्स करती है, ठीक है, तो लेंस हमारा थिन हो जाता है और हम उसे दूर की चीज़ें देख सकते हैं। और जैसे ही सिलियरी मसल्स आपकी कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या है, जैसे ही वो आपकी सिकुड़ती हैं, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है जैसे ही वो आपकी सिकुड़ती हैं तो लेंस आपका थिक हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी स्टूडेंट जो है इस पॉइंट को, ये जो मैंने पॉइंट बताए हैं इनको आप अपनी नोटबुक में नोट करना, ठीक है। तो सिलियरी मस-, सिलियरी मसल्स जो कि आपके लेंस के साथ में अटैच होती हैं वो लेंस को थिन करने का या थिक करने का काम करती हैं। जैसे हमें दूर की चीज़ें देखनी है तो लेंस हमारी जो सिलियरी मसल्स हैं वो क्या हो जाती हैं, रिलैक्स हो जाती हैं और एक्सपेंड हो जाती हैं। एक्सपेंड होने से जो हमारे आँख का लेंस है वो थिन हो जाता है, उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर डिक्रीज़ हो जाती है, फोकल लेंथ इंक्रीज़ हो जाती है। ऐसे ही अगर हमें पास की चीज़ें देखनी है तो फोकल लेंथ हमारी सिलियरी मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, सिकुड़ जाती है और लेंस हमारा थिक हो जाता है, मोटा हो जाता है और रेडियस ऑफ कर्वेचर हमारा इंक्रीज़ हो जाता है और फोकल लेंथ हमारी डिक्रीज़ हो जाती है। तो यानी कि हम अपनी आँख से दूर की चीज़ों को भी बहुत आसानी से देख सकते हैं, क्लियर देख सकते हैं और पास की चीज़ों को भी बहुत क्लियर देख सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि हम हमारी आँख के लेंस में दूर की चीज़ों को देखने के लिए फोकल लेंथ ज़्यादा होनी चाहिए और पास की चीज़ों को देखने के लिए फोकल लेंथ कम होनी चाहिए। तो हमारी आँख में ये एबिलिटी होती है कि वो किसी भी चीज़ को देखने के लिए अपनी फोकल लेंथ को एडजस्ट कर ले और इसी एबिलिटी को हम क्या कहते हैं, इसी एबिलिटी को हम क्या कहते हैं, पावर ऑफ accommodation. तो इसी को ही हम क्या कहते हैं, पावर ऑफ accommodation. और ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो हमारा आई लेंस होता है वो जेली लाइक मटेरियल का होता है। जैसे जेली होती है आपकी सॉफ्ट सेमी सॉलिड होता है ये आपका, ठीक है। तो ये आपका एक सेमी सॉलिड मटेरियल की तरह का होता है आपका जेली जो होती है ये सेमी सॉलिड मटेरियल की तरह की होती है, ठीक है। जैसे आपका कोलगेट होता है जेली लाइक होता है, ऐसे ही ये जो आपकी आँख का लेंस होता है ये फाइब्रस होता है, जेली लाइक होता है, इसीलिए इसके कर्वेचर में जो है वो चेंज आ सकता है। इसकी कर्वेचर जो है वो आपकी चेंज हो सकती है, किसकी वजह से, सिलियरी मसल्स की वजह से आप इसकी फोकल लेंथ को चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमने सारा इसमें पढ़ा।
इसके बाद फिर नेक्स्ट इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया है, ठीक है। तो ये यहाँ से ये ये पॉइंट हमने पढ़ लिया है। The ability of the eye lens to adjust its focal length is called the accommodation, ठीक है। इसको हम accommodation का मतलब होता है आई फोकल लेंथ को एडजस्ट करना। इसका मतलब क्या होता है, फोकल लेंथ को एडजस्ट करना, to adjust the focal length, focal length को एडजस्ट करना ये कहलाता है आपका, ठीक है। फिर इसमें दिया गया however the focal length of eye lens, however the focal length of eye lens can not be decreased below a certain minimum limit. उसने कहा है कि आप अपनी आँख की फोकल लेंथ को कम तो कर सकते हो, लेकिन उसको एक मिनिमम लिमिट से ज़्यादा कम नहीं कर सकते, उसको एक मिनिमम लिमिट से ज़्यादा कम नहीं कर सकते, ठीक है। आँख की फोकल लेंथ को आप डिक्रीज़ तो कर सकते हो, लेकिन एक मिनिमम लिमिट से ज़्यादा डिक्रीज़ आप उसको नहीं कर सकते। जैसे फिर इसमें एक एग्जाम्पल दिया गया है, try to read a try to read a printed page by holding it very close to our eye. You may see the image being blurred or feel strain in the eye. To see an object comfortably and distinctly, you must hold it at 25 centimeter from the eye. ठीक है, तो उसने कहा है कि अगर हमें नज़दीक रखी हुई किसी भी, अभी हमने कहा कि अगर हमें नज़दीक की वस्तु को क्लियर देखना है तो हमारी आँख की फोकल लेंथ जो है वो डिक्रीज़ हो जाती है। लेकिन फिर उसने हम उसने बताया कि ये जो फोकल लेंथ है ये एक मिनिमम डिस्टेंस से कम नहीं हो सकती है, उसको इससे ज़्यादा हम डिक्रीज़ नहीं कर सकते। एक डिस्टेंस होता है उससे ज़्यादा हम डिक्रीज़ नहीं कर सकते। उसने कहा है कि जैसे अगर आपको आ, कोई भी अखबार पढ़ना है या कोई भी बुक भी पढ़नी है, अगर आप उसको बिल्कुल अपनी आँख के पास ले जाओ, बिल्कुल आँख के पास उसको टच कर लो, तो आप उसको नहीं देख पाओगे, आप उसको ढंग से नहीं पढ़ पाओगे, ठीक है। तो वो मतलब उस अखबार को फिर आप थोड़ी और दूर ले जाओ, उस अखबार को फिर थोड़ी और दूर ले जाओ, तो उस डिस्टेंस पे ले जाओ जहाँ पे आप उसको आसानी से पढ़ सकते हो। तो वो जो डिस्टेंस है जहाँ पे कि आप अपने किसी भी चीज़ को कंफर्टेबली पढ़ सकते हो, ठीक है। किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए, कंफर्टेबल देखने के लिए must hold it about the twenty five centimetre from the eye, ठीक है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए या किसी भी अखबार को क्लियर पढ़ने के लिए हमारी आई से उस ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी होनी चाहिए, उस ऑब्जेक्ट की दूरी जो है वो 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए। किसी भी ऑब्जेक्ट को अपनी आँख से कितनी दूरी पे रखना चाहिए, 25 सेंटीमीटर की दूरी पे। अगर यहाँ पे हमारी आँख है और यहाँ पे हमने अखबार रख दिया है और मान लो ये कितनी दूरी पे है, ये 10 सेंटीमीटर की दूरी पे है, तो आप इसको क्लियर नहीं पढ़ पाओगे। तो आपको ये कहाँ पे रखना पड़ेगा, यहाँ से इसका डिस्टेंस कितना होना पड़ेगा कि जब इनके बीच का डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर है तभी आप इसको क्लियर पढ़ पाओगे, ठीक है। और इस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं, the minimum distance at which object can be seen most distinctly without strain is called the least distance of distinct vision.
ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं? Least distance of distinct vision, यानी कि किसी भी हमारी आँख से किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए कितना डिस्टेंस होना चाहिए। हमारी आँख से किसी भी डिस्टेंस को क्लियर देखने के लिए उसको हमें मिनिमम कितने डिस्टेंस पे रखना चाहिए? 25 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे रखना चाहिए। क्योंकि अगर हम 25, हमारी आँख से कोई ऑब्जेक्ट अगर 25 सेंटीमीटर से कम है, 24 सेंटीमीटर पे भी रखा तो भी वो हमें धुंधली दिखाई देगी, उसको हम क्लियर नहीं पढ़ पाएंगे। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए हमें वो कहाँ पे रखनी चाहिए? 25 सेंटीमीटर की दूरी। और ये जो मिनिमम डिस्टेंस है, इस जहाँ पे ऑब्जेक्ट को जो है हम क्लियर देख पाते हैं बिना किसी हमारी आंख पे दबाव पड़े, हमारी आंख पे, यानी कि ऐसा नहीं कि हमें बहुत जोर लगा के पढ़ना पड़ रहा है। तो 25 सेंटीमीटर का डिस्टेंस एक आपका ऐसा डिस्टेंस होता है जहाँ पे आप बिना किसी स्ट्रेन के, स्ट्रेन का मतलब बिना किसी टेंशन के या बिना आँख पे बिना किसी प्रेशर के, स्ट्रेन का मतलब आँख पे बिना कोई भी प्रेशर पड़े कंफर्टेबली जो है आप इसको पढ़ सकते हो। ठीक है, तो इस डिस्टेंस को हम क्या कहते हैं? तो it is the minimum distance. ये एक ऐसा मिनिमम डिस्टेंस होता है जहाँ पे किसी भी ऑब्जेक्ट को रखना चाहिए विदाउट एनी स्ट्रेन, उसको देखने के लिए हम उसको कहते हैं। और इसी को ही हम क्या कहते हैं, इस डिस्टेंस का नाम होता है least distance of distinct vision. और इसका दूसरा पॉइंट होता है नियर पॉइंट ऑफ आई। ठीक है, for a young adult with normal vision the near point is about 25 centimetre. ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे क्या बताया गया है कि अगर आपकी ये कोई आँख है यहाँ पे, ठीक है, तो ये अगर आपकी आँख है और यहाँ पे ये वाला पॉइंट जो है, ये वाला पॉइंट जो है, यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये क्या कहलाएगा आपका? Least distance of distinct vision. ये कौन सा पॉइंट कहलाएगा? Least distance of distinct vision. ठीक है, और ये जो आपका यंग पर्सन होता है उसके लिए ये डिस्टेंस आपका कितना होता है? 25 डिस्टेंस, यानी कि आँख से कम से कम कितनी दूरी पे जो है हम ऑब्जेक्ट को रख सकते हैं, यानी कि ये मिनिमम डिस्टेंस है 25 सेंटीमीटर तक जो है हम किसी भी ऑब्जेक्ट को रख सकते हैं। यानी कि कोई भी अगर हमें अखबार पढ़ना है तो हमारी आँख और अखबार के बीच का मिनिमम डिस्टेंस जो है वो 25 सेंटीमीटर तक हम रख सकते हैं। अगर मिनिमम 25 सेंटीमीटर से कम हो गया, 20 सेंटीमीटर रख दिया या 10 सेंटीमीटर रख दिया, तो हम उसको आसानी से नहीं पढ़ पाएंगे, वो हमें क्लियर नहीं दिखाई देगा, वो हमें धुंधला दिखाई देगा। ठीक है, तो किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए हमें अपनी आँख के कितने नज़दीक तक उसको ला सकते हैं। ठीक है, तो किसी भी ऑब्जेक्ट को, कोई भी आपकी जो आँख है, ठीक है, ये अगर आपकी आई है, इस आई के पास किसी भी ऑब्जेक्ट को क्लियर देखने के लिए उसके मिनिमम कितना डिस्टेंस हम ला सकते हैं। ठीक है, तो ये जो मिनिमम डिस्टेंस होता है इसको हम क्या कहते हैं? It is the minimum distance. ये आपका एक ऐसा डिस्टेंस होगा जहाँ पे आप नज़दीक रखे किसी भी ऑब्जेक्ट को बिना किसी स्ट्रेन के, बिना किसी प्रेशर के क्लियर देख पाते हो। इसको हम क्या कहते हैं? Least इसके दो नाम हैं, एक तो है इसका least distance of distinct vision, least distance of distinct vision vision, ठीक है। तो हम इसको क्या कहते हैं, least distance of distinct vision. Least का मतलब कि कम से कम डिस्टेंस, लीस्ट डिस्टेंस का मतलब कम से कम डिस्टेंस, और डिस्टिंक्ट विजन का मतलब कि डिस्टिंक्ट विजन का मतलब होता है कि वो ऑब्जेक्ट आपको क्लियर दिखाई दे रही है, कि वो मिनिमम डिस्टेंस जहाँ पे अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को रखो तो वो आपको क्लियर दिखाई देती है। तो लीस्ट डिस्टेंस का मतलब कि वो कम से कम डिस्टेंस, और डिस्टिंक्ट विजन का मतलब कि वो आपको क्लियर दिखाई दे रही है। तो इसको हम कहते हैं least distance of distinct vision, और इसको हम नियर पॉइंट भी कहते हैं कि हमारी आँख का जो नियर पॉइंट होता है, इसका दूसरा नाम होता है कि हमारी आँख का जो नियर पॉइंट होता है, इसका दूसरा नाम क्या होता है, हमारी आँख का जो नियर पॉइंट है वो, ठीक है, तो वो कितना होता है, इसकी वैल्यू आपकी आएगी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो इसमें आपके वन मार्क्स में भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो हमारी आँख का, जो हमारी Human eye का नियर पॉइंट होता है वो कितना होता है। तो हमारी आँख का जो नियर पॉइंट होता है वो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर होता है, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आपका एक ऐसा डिस्टेंस होता है जहाँ पे आप उसके पास में रखी हुई वस्तु को बहुत ही क्लियर, बिना किसी प्रेशर के आप आसानी से देख सकते हो, ठीक है। तो इसको हम, इसके दो नाम हो गए, एक तो नियर पॉइंट हो गया और दूसरा हो गया आपका least distance of distinct vision, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया है ये, ये क्या है आपका least distance of distinct vision, least distance of distinct vision. तो लीस्ट का मतलब कि मिनिमम डिस्टेंस, लीस्ट का मतलब है यहाँ पे मिनिमम, और डिस्टिंक्ट विजन का मतलब है क्लियर, कि आपको क्लियर विजन दिखाई दे। विजन का मतलब है किसी भी चीज़ों को देखना, ठीक है। तो हमारी आई का कि वो मिनिमम डिस्टेंस जहाँ पे अगर हम किसी भी वस्तु को अपनी आँख के पास रखते हैं आप उसको क्लियर देख सकते हो। आँख के पास अगर कितनी दूर पे हम उसको रखें कि आप उसको क्लियर देख सकते हो, तो उसको हम लीस्ट डिस्टेंस और डिस्टिंक्ट विजन भी कहते हैं। और इसका दूसरा नाम है कि हम इसको नियर पॉइंट ऑफ आई भी कहते हैं। ये आपके क्वेश्चंस में पूछे जाते हैं कि लीस्ट डिस्टेंस और डिस्टिंक्ट विजन की क्या डेफिनेशन होती है, हमारी Human eye का नियर पॉइंट कितना होता है और इसकी वैल्यू कितनी होती है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि जैसे ही हमारी आई का एक नियर पॉइंट होता है वैसे ही हमारी आई का एक फार पॉइंट भी होता है, ठीक है। तो हमारी आँख का नियर पॉइंट कौन सा हुआ कि हम, हमारी आँख जो है कितनी नज़दीक रखी हुई वस्तुओं को आसानी से बिना धुंधला या बिना प्रेशर के देख सकती है, क्लियर देख सकती है। ऐसे ही जैसे हमारी आँख का नियर पॉइंट होता है ऐसे ही हमारी आँख का जो है फार पॉइंट भी होता है। फार पॉइंट का मतलब कि कितनी दूर तक हम अपनी चीज़ों को, हमारी आँख जो है कितनी दूर तक चीज़ों को देख सकती है।
ठीक है? तो यहाँ पे फिर नेक्स्ट है आपका the farthest point up to which the eye can see the object clearly is called the far point of the eye. ठीक है? तो यानी कि हमारी आँख the farthest point up to which eye can see the objects clearly is called the far point of the eye. यानी कि आई ऐसा पॉइंट जहाँ तक आई जो है वो बहुत दूर तक देख सकती है। यानी कि हमारी आँख जो है मिनिमम कितना देख सकती है, मिनिमम तो वो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर देख सकती है और वो मैक्सिमम कितना देख सकती है। ठीक है, तो जो मैक्सिमम देख सकती है वो कितना है कि जो मैक्सिमम होता है वो होता है आपका इन्फिनिटी, यानी कि हम इन्फिनिटी तक देख सकते हैं। ठीक है, तो हमारी आँख का जो फार पॉइंट होता है वो कितना होता है, इन्फिनिटी। तो फार पॉइंट आपका कैसा होता है, the farthest point up to which eye can see clearly. Farthest point हमारी आँख का ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पे हम दूर रखी वस्तु को आसानी से देख सकते हैं, और नियर पॉइंट हमारी आँख का ऐसा पॉइंट होता है, मिनिमम पॉइंट और मिनिमम डिस्टेंस होता है जहाँ पे हम नज़दीक रखी वस्तु को आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा कि हमारी आँख का जो नियर पॉइंट है, हमारी जो आँख का नियर पॉइंट है वो कितना है, 25 सेंटीमीटर, यानी कि मिनिमम हमारी आँख जो है वो कहाँ तक क्लियर देख सकती है, मिनिमम हमारी आँख कहाँ तक क्लियर देख सकती है, 25 सेंटीमीटर तक क्लियर देख सकती है। और फार पॉइंट में क्या आएगा कि हमारी आईज जो है कितनी दूर तक क्लियर देख सकती है, तो इसमें आएगा इन्फिनिटी। तो हमारी आँख जो है इन्फिनिटी तक देख सकती है क्लियर, इसकी फारदेस्ट पॉइंट की कोई रेंज नहीं है, तो वो इन्फिनिटी तक हमारी आईज जो है उसको देख सकती है। ठीक है, तो इस वाले में हमने पढ़ा, ठीक है, तो ये हमने इसमें पढ़ा कि जो हमारी आई की जो आपकी नॉर्मल Human eye होती है वो क्लियर देख सकती है, ऑब्जेक्ट को क्लियर देख सकती है, अगर उनके बीच में कितना गैप है, 25 सेंटीमीटर से लेके इन्फिनिटी तक का गैप है। तो ये डियर स्टूडेंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका। ठीक है, तो इस वाले टॉपिक में हमने देखा इसमें कि पावर ऑफ accommodation क्या होती है। इसमें हमने देखा कि हमारी आँख का जो आ, आ, हमारी आई आई का जो लेंस होता है वो जेली लाइक स्ट्रक्चर से बना होता है। फिर हमने देखा कि हम अपने आई के लेंस की कर्वेचर को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, उसमें हमने देखा कि कर्वेचर को हम चेंज कर सकते हैं। ठीक है, फिर हमारी आँख जो है नज़दीक रखी हुई चीज़ों को भी क्लियर से देख सकती है और दूर रखी चीज़ों को भी आसानी से देख सकती है। फिर हमने देखा कि नज़दीक रखी चीज़ों को देखने के लिए जो आपकी फोकल लेंथ है वो आ, कम होनी चाहिए और जो दूर रखी चीज़ों के लिए फोकल लेंथ जो है वो आपकी ज़्यादा होनी चाहिए। ठीक है, तो हमारी आई के जो लेंस में ऐसी एबिलिटी होती है कि वो फोकल लेंथ को कम या ज़्यादा कर सकती है। तो हमारी आई की जो इसी एबिलिटी की लेंस की फोकल लेंथ को एडजस्ट करने की जो एबिलिटी होती है इसी को ही हम क्या कहते हैं, accommodation कहते हैं। ठीक है, तो इसमें हमने देखा कि कैसे जो है दूर की चीज़ों को देखने के लिए लेंस जो है वो आपका थिन हो जाता है, फोकल लेंथ उसकी इंक्रीज़ हो जाती है, सिलियरी मसल्स जो है वो एक्सपेंड हो जाती हैं और नज़दीकी चीज़ों को देखने के लिए सिलियरी मसल्स आपकी कॉन्ट्रैक्ट हो जाती हैं, लेंस आपका थिक हो जाता है और फोकल लेंथ आपकी डिक्रीज़ हो जाती है। फिर हमने देखा कि अगर हम 25 सेंटीमीटर से कम चीज़ों को अपनी आँख के नज़दीक अगर हम 25 सेंटीमीटर रखें तो उसको हम क्लियर नहीं देख पाते। तो हमारी आँख का जो नियर पॉइंट होता है, यानी कि least distance of distinct vision जो होता है हमारी आँख का लीस्ट डिस्टेंस तो जो हमारी आई का least distance of distinct vision होता है, जिसको हम नियर पॉइंट भी कहते हैं least distance of distinct vision जो होता है हमारी आँख का, वो होता है आपका ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर और इसको हम अपनी आँख का नियर पॉइंट भी कहते हैं, यानी कि इसको हम निकट बिंदु भी कहते हैं कि हमारी आँख का जो निकट बिंदु है, जो नियर पॉइंट है, वो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है। ठीक है, यानी कि हमारी आँख जो है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से कम की चीज़ों को धुंधली देखेगी। अगर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा की दूरी पे रखी गई है तो वो हमें अगर डिस्टेंस जो है वो आपका ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो वो चीज़ें आपको क्लियर दिखाई देंगी और ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से कम है तो वो आपको क्लियर नहीं दिखाई देंगी। और तो या फिर फार पॉइंट हमारा कितना होता है कि मैक्सिमम कितने डिस्टेंस तक हमारी आँख जो है वो देख सकती है चीज़ों को तो मैक्सिमम जो लिमिट होती है वो कितनी होती है? इन्फिनिटी। ठीक है तो इसमें हमने देखा कि जो मिनिमम हमारी आइज़ की जो मिनिमम लिमिट है, हमारी आँख का जो लेंस है उसकी जो मिनिमम लिमिट होती है, मिनिमम लिमिट जो है वो है आपकी ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर और जो मैक्सिमम लिमिट है, मैक्सिमम लिमिट होती है वो कितनी होती है आपकी इन्फिनिटी। तो यानी कि आपकी आइज़ जो है वो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से लेके इन्फिनिटी तक का वो देख सकती हैं। तो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर जो है वो least distance of distinct vision है, यानी कि नियर पॉइंट है, और इन्फिनिटी जो है वो फारदेस्ट डिस्टेंस है, यानी कि फार पॉइंट है। ठीक है, तो I hope ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आप सभी को। इसमें फिर नेक्स्ट इसमें बताया गया है sometimes the crystalline lens of old people, sometimes the crystalline lens of the people at old age becomes milky and cloudy, this condition is called cataract. तो उसने क्या कि कई बार जैसे बहुत ही बुज़ुर्ग लोग होते हैं, ओल्ड एज वाले लोग होते हैं, बहुत ही बुज़ुर्ग लोग होते हैं, उनकी जो आँख का लेंस है वो कैसा हो जाता है, मिल्की, यानी कि वो आपका मिल्की एंड क्लाउडी, यानी कि वो आपका दूधिया और धुंधला हो जाता है। आँखों के जो ओल्ड एज में, यानी कि जब बड़ी उम्र के जो उम्र दराज लोग होते हैं, उनकी आँख का जो लेंस है वो आपका दूधिया और धुंधला हो जाता है। और इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इस कंडीशन को हम कैटरेक्ट कहते हैं, यानी कि इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, मोतियाबिंद भी कहते हैं। ठीक है, तो इसमें ये जो प्रॉब्लम होती है, तो मोतियाबिंद की प्रॉब्लम कैसे होती है आँखों में कि जब उनका ओल्ड एज में जो आई लेंस है वो आपका दूधिया और धुंधला हो जाता है, तो उस कंडीशन में कैटरेक्ट हो जाता है, यानी कि मोतियाबिंद की प्रॉब्लम हो जाती है। और मोतियाबिंद की जो प्रॉब्लम होती है उससे partial and complete loss of vision भी हो सकता है, यानी कि या तो आपके आंखों की रोशनी जो है पार्शियली, यानी कि आपको धुंधला धुंधला दिखाई देगा, या फिर कंप्लीट लॉस ऑफ विजन, यानी कि या आंखों की पूरी रोशनी भी जा सकती है।
It is possible to restore the vision through the cataract surgery, यानी कि इसके लिए एक आपको, आप कैसे फिर अपनी आँखों को ठीक करा सकते हो, एक ऑपरेशन के द्वारा, मोतियाबिंद के ऑपरेशन के द्वारा, जिसको हम कैटरेक्ट सर्जरी कहते हैं, उसके द्वारा हम अपनी आँखों को ठीक करा सकते हैं। नेक्स्ट इसमें दिया गया है, नेक्स्ट इसमें फिर यहाँ पे दिया गया है why do we have, why do we have two eyes for vision and not just one. तो यहाँ पे इसमें क्या बताया गया है कि हमारी जो है वो दो आई होती हैं, एक क्यों नहीं होती। We have two eyes for vision and not just one, यानी कि हमारी जो है दो आँखें क्यों होती हैं, एक आँख हमारी क्यों नहीं होती। तो इसके बहुत सारे इसमें एडवांटेजेस दिए गए हैं। There are several advantages of having two eyes, there are several advantages of having two eyes instead of one. उसने कहा है कि दो आँखें होने के जो हैं बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, ठीक है। तो इसमें पहला फ़ायदा क्या बताया है, it gives a wider field of view, यानी कि it gives a wider field of view, यानी कि इसमें जो हमारे आँखों, किसी भी चीज़ को देखने का जो एरिया है, जो रेंज है, वो हमारी इंक्रीज़ हो जाती है, ठीक है। तो इसने कैसे इसमें बताया है कि a human being has a horizontal field of view, a human being has a horizontal field of view about 150 degree with one eye and 180 degree with two eye, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि अगर हमारे पास एक ही आँख होती, अगर हमारे पास वन आई होती तो उससे हम कितना देख सकते, सिर्फ हम 150 डिग्री तक ही देख सकते। और अगर हमारे पास यहाँ पे दो आई हैं तो दो आई से हम कितना देख सकते हैं, हम जीरो डिग्री से लेके 180 डिग्री तक का देख सकते हैं। तो दो आई का अगर हमें दो आई हैं तो इसका मतलब हमारा जो देखने का जो एरिया है, जो हमारा फील्ड ऑफ व्यू है, वो हमारा इंक्रीज़ हो जाता है। फील्ड ऑफ व्यू जो है वो हमारा इंक्रीज़ हो जाता है। अगर हम एक आंख से देखें तो हमें सिर्फ 150 डिग्री तक का ही दिखता है, और अगर हम दो आंखों से देखते हैं तो हम 180 डिग्री तक का देख सकते हैं। तो इसीलिए हमारे, हम, हाँ, हमारे पास जो है वो टू आई हैं इंस्टेड ऑफ वन, इससे जो फील्ड ऑफ एरिया जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है। इसमें फिर बताया गया है कि some animals usually prey animals, कि कुछ एनिमल्स आपके ऐसे होते हैं प्रे एनिमल्स, यानी कि जो शिकारी एनिमल्स होते हैं, they have their eyes position on the opposite sides of their head to give the widest possible field of view. वो कह रहे हैं कि ऐसे यानी कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जैसे शिकारी एनिमल्स होते हैं, तो उनके शरीर, उनके जो आ, सिर है उनके अपोजिट साइड में, ठीक है, उनके जो सिर के अपोजिट साइड्स में जो है उनकी वो आंखें लगी होती हैं ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू देखने के लिए, ठीक है। इसने कहा है कि shut one eye and look the world two dimensional, keep both eyes open.
We take the three dimensional of the depth ठीक है? तो इसने क्या कहा है कि अगर हम अपनी एक आँख को बंद कर लें, एक आँख को बंद करके शट वन आई एक आँख को बंद करके अगर हम देखने की कोशिश करें तो हमें कैसा दिखाई देगा? हमें टू डायमेंशनल दिखाई देगा। यानी कि हम सिर्फ़ लेंथ और ब्रेड्थ ही देख सकते हैं। टू डायमेंशनल का मतलब लेंथ और ब्रेड्थ ही देख सकते हैं। तो अगर हम अपनी आइज़ को ओपन कर लें, ठीक है? अपनी आई को ओपन कर ले तो हमें वो कैसा दिखाई देगा? थ्री डायमेंशन दिखाई देगा। ठीक है? तो फिर इसने कहा है कि थ्री डायमेंशन दिखाई देगा। और इसके बाद फिर बताया है कि because our eyes because our eyes are separated by a few centimetre each eye see a slightly different image ठीक है? तो वो कह रहे हैं कि क्योंकि दोनों आई हमारी जो है वो अलग अलग होती हैं, इसलिए हमारी दोनों आँख से जो आपकी इमेज बनती है each eye see a slightly different image यानी कि हमारी अगर जो लेफ़्ट आई है, उससे जो इमेज बनेगी वो डिफरेंट होगी और जो राइट I से इमेज बनेगी वो डिफरेंट होगी। दोनों आई से इमेजेस डिफरेंट क्यों बन रही है? क्योंकि दोनों के बीच में थोड़ा सा गैप होता है, दोनों आइज़ के बीच में गैप होता है, ठीक है? तो लेफ़्ट आई से जो इमेज है वो थोड़ी डिफरेंट होती है और राइट I से जो इमेज होती है वो दोनों डिफरेंट होती हैं। इसके बाद our brain combines the two image into one तो हमारा ब्रेन क्या करता है कि जो लेफ़्ट आई की इमेज है और जो राइट I की इमेज है उनको कंबाइन करता है और कंबाइन करके वो विश्लेषण करता है, एनालिसिस करता है कि आपने कौन सी चीज़ देखी है, कौन सी चीज़ आपसे कितनी दूर है और कौन सी चीज़ आपके कितने नज़दीक होती है। तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे आई के बारे में पढ़ी, ठीक है, कि हमारी दो आँखें क्यों होती हैं। इसमें ये बताया गया था कि हमें एक आई से तो हम सिर्फ 150 डिग्री ही देख पाते हैं, जबकि टू आई से, दोनों आई से हम 180 डिग्री तक का देख सकते हैं। इससे जो हमारा फील्ड ऑफ व्यू है वो हमारा इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। और अगर हम आँख को बंद करके देखें तो हम टू डायमेंशन देख सकते हैं, लेकिन दोनों आईज़ को ओपन करके जो है हम थ्री डायमेंशन तक का देख सकते हैं, क्योंकि दोनों आई हमारी अलग अलग होती हैं तो उनसे जो बनने वाली इमेज होती है वो भी आपकी स्लाइटली डिफरेंट होती है। तो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में मैंने पावर ऑफ accommodation के बारे में बहुत अच्छे से बताया है, तो सभी को ये खुद से रीड करना है। जब तक आप खुद से रीडिंग नहीं करोगे तब तक आपको आसानी से नहीं समझ में आएगा। मैंने बहुत सिंपल वे में ये आपको पावर ऑफ accommodation जो है समझाने की कोशिश की है। बहुत टाइम दे आ, मैंने इसमें आपको बहुत ही डिटेल में ये समझाया है कि पावर ऑफ accommodation क्या होती है, कि the ability of eye lens to adjust its focal length is called accommodation. फिर हमने इसमें देखा least distance of distinct vision, यानी कि जो हमारी आई का नियर पॉइंट होता है वो क्या होता है, हमारी आई का जो फार पॉइंट है वो क्या होता है, और हम कितने से कितने बीच का डिस्टेंस जो है वो देख सकते हैं। फिर इस वीडियो में हमने ये भी देखा कि हमारी जो है दो आई क्यों होती हैं, नॉट जस्ट वन. तो सभी को रीडिंग करनी है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बताए हैं सभी को अपनी नोटबुक में नोट करना है और बहुत अच्छे से इसकी पढ़ाई करनी है।